हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet 2021 स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है। जो भी स्टूडेंट्स काउंसलिंग का वेट कर रहे हैं, तो गाइज आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ स्टेट वाइज काउंसलिंग, सभी स्टेट्स के काउंसलिंग अपडेट क्या है, कुछ स्टेट्स की काउंसलिंग चल रही है और कुछ स्टेट्स ने अपनी मेरिट लिस्ट तक आउट कर दी है और कुछ स्टेट अभी भी सुप्रीम कोर्ट के फाइनल डिसीजन का वेट कर रहे हैं। तो गाइज मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ सभी स्टेट्स की क्या अपडेट है, किन किन स्टेट्स में काउंसलिंग शुरू हो गई है और आप किन स्टेट्स में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो neet 2021 स्टूडेंट्स के लिए के लिए ये एक ब्रेकिंग ब्रेकिंग न्यूज़ है। तो गाइस सबसे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको counselling, admission and official notice से रिलेटेड की पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे और पूरी इन्फॉर्मेशन को देखने के लिए वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। साथ में फ्रेंड्स यदि आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो unacademy आपके लिए लाया है अमेजिंग ऑफर। यदि अब तक आपने subscription नहीं लिया है तो सबसे पहले subscription लीजिएगा, क्योंकि थर्टियथ नवंबर के बाद जो आपका आ, नीट यूजी की जो फ़ी है वो इंक्रीज़ होने वाली है। तो गाइज अभी फटाफट से अभी subscription लीजिएगा और प्रिया वन एट कोड यूज़ करने से आपको इस फीस में भी टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। और गाइज neet यूजी combat आपका स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी एट्थ नवंबर से morning eleven A M forty five minutes का रहेगा। ट्वेंटी एट क्वेश्चन पूछे जाएँगे और जो क्वेश्चन होंगे वो टॉप एजुकेटर्स के थ्रू तैयार किए जाएँगे। डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन आपको मिलेगा, रियल टाइम रैंकिंग आप ऑल इंडिया रैंक जान सकते हैं। और क्लास इलेवन ट्वेल्थ और ड्रॉपर या स्टूडेंट के लिए सेपरेट कॉन्टेस्ट रहने वाला है। फिफ्टी लक्की पार्टिसिपेंट्स को मिलेगा फाइव थाउजेंड रुपये तक का अमेजोन वाउचर। तो गाइज प्रिया वन एट कोड से आपको अनलॉक करना है। आ, तो चार करोड़ रुपए प्लस तक की स्कॉलरशिप जीतने का भी मौका मिलेगा और जिन भी स्टूडेंट्स का रैंक वन टू रैंक थ्री आएगा उनको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगी। रैंक फोर टू टेन वाले स्टूडेंट को सेवेंटी फाइव परसेंट स्कॉलरशिप और रैंक इलेवन टू फिफ्टी वाले स्टूडेंट को फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप और जिन भी स्टूडेंट्स का rank fifty one two one fifty होगा उनको ट्वेंटी फाइव परसेंट की स्कॉलरशिप मिलेगी। तो गाइज प्रिया वन एट कोड आप इसके आपको अनलॉक करना है। अब आपका ये जो कॉम्बैट है ये वेब के ऊपर भी अवेलेबल है, तो अब तक अगर आपने इनरोल नहीं किया है तो सबसे पहले इनरोल कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से डायरेक्टली आप इनरोल कर सकते हैं। और प्रिया वन एट कोड यूज़ कीजिएगा, जो भी फ्री प्रोडक्ट्स होंगे उनको फ्री ऑफ कॉस्ट आप अनलॉक कर पाएंगे। और गाइज अगर आप unacademy का कोई भी पेड कोर्स लेते हैं तो प्रिया वन एट कोड यूज़ करने से आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से डायरेक्टली आप इनरोल कर सकते हैं।
अब गाइज हम बात करते हैं काउंसलिंग की, तो सबसे पहले मैं एमसीसी की बात कर लूँ। जो स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं काउंसलिंग का कि काउंसलिंग स्टार्ट होगी, सुप्रीम कोर्ट का फाइनल डिसीजन आएगा, तो गाइज जो काउंसलिंग है वो एमसीसी कंडक्ट करवाती है और एमसीसी काउंसलिंग में अभी थोड़ा सा टाइम लगने वाला है। टाइम क्यों लगने वाला है? सुप्रीम कोर्ट के अंदर पीआईएल डाली गई है स्टूडेंट्स के थ्रू कि किसी क्वेश्चन के अंदर फिजिक्स का क्वेश्चन नंबर सेकेंड है जिसके अंदर मिस्टेक है, हिंदी और इंग्लिश में एरर है, जिस वजह से स्टूडेंट्स ने पीआईएल डाली है और जो सुप्रीम कोर्ट है उसका फाइनल डिसीजन तीस नवंबर को सुनाया जाएगा। अभी बीच में उनको टाइम दिया गया है, एक कमेटी बैठाई गई है कि जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स है उनके थ्रू एक बार क्वेश्चन की जांच की जाए, क्या जो स्टूडेंट्स ने पीआईएल डाली है वो बिल्कुल ठीक है या फिर गलत डाली है। और एनटीए का भी आ, पूछा गया है कि एन एनटीए का जो अंतिम रिस्पॉन्स है वो क्या रहेगा। तो गाइज एक बात क्लियर है कि एनटीए के थ्रू या फिर कोई भी आप एग्जाम देते हो, सबसे पहले जो क्लियर की जाती है गाइडेंस पहले से दी दी जाती है कि अगर हिंदी और इंग्लिश में कोई एरर होता है तो इंग्लिश वाला जो वर्जन होगा वो मान्य होगा। एक्चुअल में ये बोला जाता है, लेकिन अभी एनटीए ने अब तो कुछ बोला नहीं है। हो सकता है एनटीए ये बात बोल सकती है क्योंकि उनकी भी गाइडलाइंस में ये चीज़ें जारी की गई है। तो ये भी हो सकता है कि एनटीए डायरेक्टली ये रिस्पॉन्स कर दे और रिजल्ट यही का यही रह जाए, लेकिन ये भी हो सकता है कि रिजल्ट के अंदर कुछ चेंजेस हो और रिजल्ट के अंदर चेंज होगा तो आप सभी को पता है all India quota, all India जो रैंक है स्टूडेंट का उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आएगा और काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आएगा, इसका मतलब जो रिजल्ट है वापस से रिवाइज़ किया जाएगा, ठीक है। लेकिन कुछ स्टेट्स ऐसे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फाइनल डिसीजन तक का वेट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता है नवंबर जा चुका है, दिसंबर स्टार्ट होने वाला है, तो एकेडमिक सेशन बहुत ज़्यादा डिले हो गया इस चक्कर में। अब अगर काउंसलिंग स्टार्ट होती है तो दिसंबर जनवरी तक तो काउंसलिंग ही चलेगी, तो सेशन रहा रहा रह ही कहाँ जाएगा, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाएगा इन सब चीज़ों में। तो इसलिए जो स्टेट है, काफ़ी स्टेट ऐसे हैं जो अपनी काउंसलिंग स्टार्ट कर चुके हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में सभी स्टेट्स की अपडेट आपको बताने वाली हूँ कि किन स्टेट में स्टार्ट होने वाली है, किसमें हो चुकी है और किसमें मेरिट लिस्ट तक आउट हो चुकी है। तो देखिए गाइस, तो गाइज अगर मैं सबसे पहले बात कर लूँ आंध्र प्रदेश स्टेट की, तो आंध्र प्रदेश की यहाँ मैंने काउंसलिंग बॉडी ली है, जो काउंसलिंग अथॉरिटी होगी, जो काउंसलिंग कंडक्ट करवाएगी। यहाँ मैंने वेबसाइट ली है। यदि आप आंध्र प्रदेश स्टेट से बिलोंग करते हो तो आपको रेगुलरली इस वेबसाइट के ऊपर विजिट करना है। जो भी इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको, ऑफिशियल नोटिस मिलेगा, वो इस वेबसाइट से मिलेगा, ठीक है। अपडेट क्या है आंध्र प्रदेश की, डिस्प्ले लिस्ट रिलीज, ठीक है। डिस्प्ले लिस्ट जो है वो रिलीज हो चुकी है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। नेक्स्ट गाइस असम स्टेट की अगर बात करें तो काउंसलिंग अथॉरिटी है directorate of medical education Assam, website है D M E dot Assam dot G O V dot in. और अपडेट क्या है इसका, असम भी अपनी मेरिट लिस्ट जारी कर चुका है, आउट हो चुकी है। अगर आप असम स्टेट से बिलोंग करते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देखिएगा, या असम से रिलेटेड जो मैं ऑलरेडी वीडियो डाल चुकी हूँ।
मेरिट लिस्ट की, वो आप देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है गाइज अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश की जो काउंसलिंग अथॉरिटी है वो है directorate of higher and technical education Arunachal Pradesh. ये वेबसाइट दी गई है। अपडेट क्या है, काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है गाइज अरुणाचल प्रदेश की, ठीक है। अब नेक्स्ट हम चलते हैं बिहार स्टेट पर। तो बिहार के अंदर जो काउंसलिंग बॉडी है वो Bihar combined entrance competitive examination board है। ये वेबसाइट है। अपडेट क्या है, काउंसलिंग प्रोसेस जो है वो अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। छत्तीसगढ़ की जो है वो director of directorate of medical education है, website C G D M E dot in है और अपडेट क्या है, counselling yet to begin. Next है गाइस गोवा की अगर बात की जाए तो D T E Goa counselling authority है, website D T U dot Goa dot G O V dot in. Update क्या है, कोई अपडेट है ही नहीं, ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई भी अपडेट नहीं दी गई है गोवा स्टेट की काउंसलिंग को कंडक्ट करवाने की। नेक्स्ट है गुजरात स्टेट की बात की जाए तो admission committee for professional under graduate medical courses, website आप देख सकते हैं M E D A D M Gujarat dot O R G. Update क्या है, बहुत जल्द जो है काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है। हरियाणा की अगर बात की जाए तो हरियाणा की भी काउंसलिंग अभी स्टार्ट नहीं हुई है। वेबसाइट है D M E R dot Haryana dot G O V dot in. Next है गाइस जम्मू कश्मीर की। जम्मू कश्मीर की अगर बात की जाए तो वेबसाइट है J K B O P W dot G O V dot in. अब तक कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं जारी की गई है, कोई अपडेट जारी नहीं की गई है जम्मू एंड कश्मीर की। नेक्स्ट गाइस अगर हम बात करें झारखंड स्टेट की तो काउंसलिंग अथॉरिटी है Jharkhand combined entrance competitive examination board, website है J C E C E B dot Jharkhand dot G O V dot in. Update कोई भी अपडेट नहीं डाली गई है अब तक झारखंड स्टेट की। कर्नाटका की कर्नाटका एग्जामिनेशन अथॉरिटी जो है वो काउंसलिंग कंडक्ट करवाएगी। वेबसाइट है K E A dot K A R dot N I C dot in. अब तक जो है कर्नाटका की काउंसलिंग स्टार्ट नहीं हुई है। केरला की अगर बात की जाए तो office of the commissioner of for entrance examination Kerala, website है C W dot Kerala dot G O V dot in. कोई भी अपडेट ऑफिशियल वेबसाइट पर अब तक नहीं डाली गई है। मध्य प्रदेश की अगर बात की जाए तो department of medical education Madhya Pradesh D M E dot M P online dot G O V dot in website है, इससे रिलेटेड भी कोई अपडेट नहीं डाली गई है अब तक। नेक्स्ट गाइज अगर हम महाराष्ट्र स्टेट की बात करें तो state common entrance test cell Maharashtra M A H C E T C E T C E double L dot M A S C E T dot O R G official website है। काउंसलिंग बहुत जल्द आपकी स्टार्ट होने वाली है। उड़ीसा स्टेट की अगर बात की जाए तो guys Orissa joint entrance examination committee O J W dot N I C dot in अभी तक कोई कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं डाली गई है ऑफिशियल वेबसाइट पर। पंजाब स्टेट की गाइज अगर बात की जाए तो Baba Farid university of health sciences website है B F U H S dot A C dot in और जो इसकी काउंसलिंग है स्टार्ट हो चुकी है।
तमिलनाडु की बात की जाए तो counselling body directorate of medical education Tamil Nadu website है T N medical selection dot net. अभी तक काउंसलिंग स्टार्ट नहीं हुई है। उत्तर प्रदेश की बहुत जल्द स्टार्ट होने वाली है, अब तक स्टार्ट नहीं हुई है। U P NEET dot G O V dot in official website है। वेस्ट बंगाल की अगर गाइस बात की जाए तो काउंसलिंग बॉडी है department of health and family welfare, website है W B M C C dot N I C dot in. बहुत जल्द जो है काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है, लेकिन अब तक काउंसलिंग स्टार्ट नहीं हुई है, ठीक है। ये सभी स्टेट्स की जो है अपडेट थी कि किस स्टार्ट आ, कुछ स्टेट मैंने बताया जो काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है, किस कुछ ने मेरिट लिस्ट जारी की है। तो आप इन पर्टिकुलर स्टेट से बिलोंग करते हो तो पर्टिकुलर वेबसाइट दी गई है, आप इन वेबसाइट पर जाकर अपने अपने स्टेट पे विजिट करते रहिए। वैसे जो भी इन्फॉर्मेशन आती रहेगी आपको मेरे चैनल के ऊपर अवेलेबल ज़रूर मिलेगी, चाहे वो किसी भी स्टेट से बिलोंग करती हो। तो अगर आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं और आप एडमिशन लेना चाहते हैं एम बी बी एस या बी डी एस कोर्स में, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए एक एक इन्फॉर्मेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।